कि उठो जवानों कमर कसो, बदलो देश का ताना अबाना, छोड़कर तेरा मेरा अपना पराया, पूरा भारत एक परिवार हो हमारा। बजपन में रूड़िवादी और धार्मित परिधी में घिरे हुए महात्मा गांधी, जब विदेश समुद्र पार करके गए, तुने कई पहिशकाओं का सामना करना अबाना, आज अगर हम देखें, तो वही बात नजर आती है, जो प्रोफेसर पूरुशोत्ता मदरवाल ने पल सत्यागरा की रहट जिसने दिखाया था, वो महापुरुष महत्मा गांधी कहलाया था, नमस्कार, मैं सदफ खान, NYKS लखनाव उत्तरप्रदेश से, इस पर कुछ अपने विचार प्रसुत करना चाहती हूँ, बात करें, एक ऐसे व्यक्तित्व और कृतित्व की, जिसन हुआ, जिसने बिना किसी हिंसा के, अपने संकल्प के दम पर इस देश को आजाद किया, आज अगर हम देखें, तो वो रास्ता आसान नहीं था, मोहन दास कर्मुचन गांधी से महात्मा गांधी बनने तक का सफर आसान नहीं था, बच्पन में रूडिवादी और धार्मिक परीधी में घिरे हुए महात्मा गांधी, जब विदेश समुद्र पार करके गए, तुने कई बहिशकार का सामना करना पड़ा, लेकिन बात, चाहे सविधान की हो, चाहे सविधान में में नीती निर्देश मूल्यों की हो, कुछ भी आप टटो लिए, आज प्रत्यक्ष औ उसी थेकर पर्याय नजर आता है, आज अगर हम देखें, तो वही बात नजर आती है, जो प्रोफेसर पुरुशोत्ता मगरवाल ने बार बार कही थी, कि मजबूरी का नहीं, मजबूती का नाम महात्मा गांधी है, क्योंकि जब आप असत्य का साथ देते हैं, जब आप का साथ देते हैं, और सर्वोपरी हम उस विचार का साथ देते हैं, जहां हम बात सबकी करते हैं, बीना किसी भेदबाओ के, आज अगर हम देखें, तो बड़े-बड़े संगतन, जैसे युनाइटर नेशन, वर्ट पीस ओर्गनाइजेशन, ऐसे-ऐसे अलाइंस और एग्र आज हमारे देश में जैसे सर ने कहा कि मुख्य तिरपन गांधी मार्ग हैं, लेकिन हम गांधी मार्ग पर तो चलते हैं, लेकिन गांधी के मार्ग पर चलना अभी बाकी है, सीखना अभी बाकी है, आज अगर हम देखें, तो हमें उन चीज़ों को जमीनी सर पर लागू करन कर रही है हमें गांधी के विचारों को जमीनी स्थर पर लागू करने के लिए मिल के आगे आना होगा और उसके मेरी कुछ दो पंठिया हैं कि उठो जवानों कमर कसो बदलो देश का ताना वाना छोड़कर तेरा मेरा अपना पराया पूरा भारत एक परिवार है हमारा इसलिए महात्मा गांधी के हमें सिर्फ चण स्पर्ष नहीं उनके आचरण को भी स्पर्ष करना होगा हमें अपने शरीर को रत बना कर आगे उनके सारे विचारों को लागू वर्तमान में करना होगा उस रत में जहां शौर और शक्ती उस रत के तो पईहे बनेंगे जहां पर त्याग इमानदारी उस रत के गोड़े बनेंगे उस डोर के लिए जो सत्य और अहिंसा के लिए बनी होगी जहां पर त्याग उसकी ढाल होगी और एकता एक जुटता उसकी मिसाल होगी तो मिलके आगे आईए और इसको जमीनी स्थर पे लागू कीजिए जय इन जय भारत